असलाम वालेकूम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगे बक्राइद स्पेशल मसाला कलेजी की रेसिपी जिसको हम एकदम सौफ्ट बनाएंगे मसालेदार बनाएंगे बहुत टेस्टी बनेगी तो ट्राइ जरूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीस वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर दीजिएगा तो चले देख लेते हैं मसाला कलेजी बनाने के लिए हमने यहां पर एक किलो कलेजी लेली है इसको कर लेना है हमें वाश तो हम इसको वाश करने का तरीका भी बताएंगे किस तर करकर 10-15 मिनिट के लिए इसे ही छोड़ देना है इससे ही होगा यह अपना ब्लेट बगेरा जो इसमेल है वह रिलीस कर देगा और एकदम क्लीन हो जाएगी तो देखिए कलेजी एकदम क्लीन हो चुकी है यह सारा ब्लेट जो था वो निकल चुका है अब अच्छे से इसको बहुत अच्छे से दो लें यह दो लिया है एक दम क्लीन ओ गई है कोयी इसमेल नहीं है कोई ब्लड नहीं है यह देख सकते आप बहुत ही इजी मेथड है इस तरह से आप कलेजी को साफ कर सकते हैं अब इसमें एट करना है हमें देखिए इसको मसाले लगाएंगे तो 1 टेबल अब इसमें आट करेंगे हम 200 ग्रम देँ तो यहां पर हमने दीए दही आट कर दिया है अच्छे से mix कर लेंगे नमक अभी हम add नहीं करेंगे क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि नमक अभी add करने से कलेजी एकदम hard हो जाती है तो हम last में नमक add करेंगे अब इसको cover करकर side कर दिंगे और यहाँ पर हमें एक माम दस्ता ले लेंगे इसमें add करेंगे चार हरी मिर्च एक इंच का द्रक का टुकड़ा साथ से याठ लहसुन के कलिया इनको हमने कूटना है मतलब दर दरा सा कूट लेना है तो यह देखी हमने दर दर इसी इनको कूट लिया है तो अब इसको side कर देंगे यहां पर हम एक वेसिल रख लेंगे पेंट कड़ाही पॉर्ट कुछ भी ले सकते हैं 150 ग्राम यानी 1.500 ग्राम ओइल गरम हो चुका है तो यहां पर एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा दो हरी लाइची एक बड़ी लाइची यानी काली लाइची चार लॉंग नहीं है तो नॉर्मल जीरा भी ले सकते हैं और एक तेश पत्ता तो यह एट कर देंगे इनको कुछ सेकिंड के लिए क्रेकल कर लेंगे तो मसाले हमारे यहां पर क्रेकल हो चुके है तो अब इसमें एट करेंगे प्याच तो 3 मीडियम साइस के प्याच बारी कट किये हुए यह एट कर देंगे और इनको हमें हलका सा गूल्डन सा करना है बस हलका सा कलर चेंज हो जाए इतना पकाना है तो हाई फ्लेम पर आप इसको देखिए इस तरह से पका लीजिएगा हलका सा कलर चेंज हो गया है तो अब इसी टाइम पर इसमें एट करेंगे जो हमने मसाला कूट कर रखा हुआ था ना अद्रक, लहसुन, हरी मिर्च बहुत कर देंगे बहुत ही अच्छा फ्लेबर आएगा तो जुरूर एट कीजिए अब इनको भी हमने एक मिर्ट पका लिया है यह देखिए बहुत ही अच्छी खुश्चबू आ रही है और अब इसमें हमने तीन मीडियम साइज के टमाटर लिये थे जिसको हमने रफली चौप कर लिया है बारिक बारिक कट कर लें यह एट कर देंगे अब इनको हाई फलेम पर पकाना है टमाटर गलने तक तो अगर अभी तक आपने इंस्ट्रग्राम या फिर फेस्बुक पर फालो नहीं किया है तो जल्दी से जाईए फालो कीजिए लिंक आपको डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगा देखिए टमाटर यहां पर गलने मिल बॉक्त फलेम थी ख़ंचीए फऔर यहां अब याशी मजें तक चलाना ओप कर देखिए खोल गतर कर दें लेते हैं बहुत अछे से उसको हाई फलेम पर हेंे उसी तरह से सीन कोई पांटर नहीं किया बस इसने अपना पानी रिलीस किया है कले जी ने और दही का पानी उसीमें यह पके यह देखी हमने अच्छे से हाई फ्लेम पर इसको भून लिया है कले जी बहुत अच्छे से भूनने लगी इसका color भी चेंज हो गया है यह देखिए कि यसने को भूनते रहेंगे हाइफ लें पड़िखा जितना बूलेंगे नो अच्छा क्ले जी में टेस्ट करेंगे तो बिस अब इसमने करेंगे नमक राध करके लीजिए कुम इसиля नमक नमक क्रेजिए थोड़ा सा कट किया हुगा हरे दनिया एक मुठी तो देखिए कलेजी बहुत अच्छे से हमने पानी डाल कर भी इसको भून लिया है बस फ्लेम को बंद कर दीजिए आदा लेमन जूस एट कर दीजिए बहुत एच्छा टेस्ट आएगा नहीं एट करने चाहते तो इसके भी क अगर एट नहीं किया था अपने ही फ्लेवर्स में यह पकी है यह देखिए यहां पर मैं आपको तोड़कर दिखाना चाहूंगी बहुत ही सौफ्ट है बिल्कुल भी हार्ट नहीं हुई है तो आप ट्राइज जुरूर कीजिएगा और जब भी आप ट्राइक करते हैं तो म बहुत सारा खयाल रखें तब तक के लिए अल्ला हाफीज